हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं। आ, मेरे क्लास टेंथ के दोस्तों, आज हम लोग, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हमारा टॉपिक Conservation of Resources। <clears throat> सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि कंजर्वेशन का मत, रिसोर्स कंजर्वेशन का मतलब क्या होता है। Means what do we mean. एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है इसमें हमारा, what do we mean by resource conservation, right. तो रिसोर्स कंजर्वेशन का मतलब होता है <clears throat> use of management of resources by us in a judicious and planned way without damaging the environment. आइए एक बार समझते हैं क्या-क्या कीवर्ड्स हैं, अच्छे से देखते हैं। तो conservation of resources means management of resources by human beings, by human beings means all of us, in a, there are two keywords, in a judicious and planned way. Judicious, judicious means without wasting it, समझदारी भरे तरीके से। जुडिशियस का मतलब हम इस एक एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं कि जुडिशियस यूज क्या होता है। जुडिशियस यूज का मतलब होता है कि दोस्तों अगर हम लोग अपनी कार या बाइक वन बकेट या टू बकेट वाटर से वॉश कर सकते हैं तो there is no need to waste a lot of water कि भाई चला दिया टैप, यू नो पंप चल रहा है, आधे घंटे से वाटर वेस्ट हो रहा है। जैसे कि अगर आप लोग देखें, ऑब्जर्व करें तो आपको इस तरह के नज़ारे आपके आसपास में ज़रूर दिख जाएंगे। तो हमें रिसोर्सेज का जुडिशियस यूज़ करना होता है। एंड दूसरा टर्म हमारा क्या है, प्लान्ड यूज़। यानी जुडिशियस यूज़ के साथ साथ हमें रिसोर्सेज का प्लान्ड यूज़ करना चाहिए। प्लान्ड यूज़ का मतलब क्या हुआ, हम लोग रिसोर्सेज को जो कि लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल हैं प्लान्ड वे में यूज़ करें ताकि हमारा एनवायरनमेंट भी पोल्यूटेड ना हो एंड फ्यूचर जनरेशन्स के लिए ये जो रिसोर्सेज हैं वो बचे रहें, राइट। तो हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया हार्मिंग द एनवायरनमेंट। तो हमारा ये रिसोर्स कंजर्वेशन की मीनिंग कंप्लीट हो जाती है। दूसरा जो हमारा, अ, क्वेश्चन आता है दिमाग में कि हमें रिसोर्स कंजर्वेशन क्यों करना चाहिए, हमें आखिरकार रिसोर्स कंजर्वेशन की जरूरत ही क्यों पड़ी। दोस्तों अब आप लोग, अ, अ, अगर हम लोग वो वाला टॉपिक याद करें डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज, जिसमें हम लोगों ने ये पढ़ा था कि हम लोगों ने रिसोर्सेज को, जो कि ब्री, अ, क्योंकि रिसोर्सेज को फ्री गिफ्ट्स समझते हैं हम में से ज़्यादातर लोग, तो क्या किया, Resources का इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ किया। अगर जब हम लोगों ने Resources का इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ किया तो क्या हुआ, थ्री प्रॉब्लम्स अराइज हुई थी। याद आ रहा है आप लोगों को कौन कौन सी? Depletion of resources, accumulation of resources and global ecological crisis. तो उन थ्री प्रॉब्लम्स से, जो Resources के इनडिस्क्रिमिनेट यूज से जो थ्री मेजर प्रॉब्लम्स हुई थी, उन थ्री प्रॉब्लम्स से बचने के लिए एंड इन जो ये जो ये पॉइंट्स हैं इनको मेंटेन करने के लिए हमें रिसोर्स कंजर्वेशन की जरूरत पड़ती है। आइए देखते हैं क्या-क्या मेन रीजंस हैं जिसकी वजह से हमें रिसोर्स कंजर्वेशन करना चाहिए। आइए देखते हैं। तो पहला पॉइंट है, क्वेश्चन क्या बना इस पे, इस पे क्वेश्चन बना है हमारा, why should we conserve the resources. आखिरकार हम Resources को कंजर्व ही क्यों करें? तो चार पांच पॉइंट है, आइए देखते हैं। पहला पॉइंट है हमारा, resources are vital for developmental activity. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिना Resources को तो डेवलपमेंट हो ही नहीं सकता, कोई भी डेवलपमेंट डेवलपमेंटल एक्टिविटी नहीं हो सकती। अब आप कहेंगे सर डेवलपमेंटल एक्टिविटी का मतलब क्या होता है? अरे डेवलपमेंटल एक्टिविटी का मतलब होता है, एक, एक दो एग्जांपल लेते हैं, जैसे, अ, रोड्स, हम लोग न्यू रोड्स बिल्ड कर रहे हैं, न्यू फैक्ट्रीज स्टैब्लिश हो रही हैं, राइट। अच्छा आप कहेंगे सर न्यू रोड्स बिल्ड करने की क्या ज़रूरत है, न्यू फैक्ट्रीज स्टैब्लिश करने की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत है क्योंकि हमारी जो पॉपुलेशन हो वो डे बाय डे इंक्रीज हो रही है। और आप लोगों को पता होना चाहिए एंड पता हो, अ, चल भी गया होगा आप लोगों की, now we are the number one country in the world in terms of population, right. तो जाहिर सी बात है सिटीज एक्सपैंड होंगी तो कंज्यूमर गुड्स की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, न्यू हाउसेस को बिल्ड करने की ज़रूरत पड़ेगी, और कंज्यूमर गुड्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए बढ़ी हुई पॉपुलेशन के लिए, इंक्रीज पॉपुलेशन के लिए कंज्यूमर गुड्स प्रोवाइड कराने के लिए क्या चाहिए, फैक्ट्रीज हमें स्टैब्लिश करनी होंगी, राइट। फैक्ट्रीज स्टैब्लिश करने के लिए क्या चाहिए, लैंड चाहिए, राइट। एंड, uh, ये उसके बाद जो इंक्रीज्ड पॉपुलेशन है उसके लिए हाउसेस भी बिल्ड होने हो, बिल्ड होने चाहिए, उसके लिए क्या चाहिए, उसके लिए भी लैंड चाहिए। सो कहने का मतलब हमें Resources को कंजर्वेशन करना बहुत ही ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि Resources डेवलपमेंटल एक्टिविटी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। आ, दोस्तों मैं आप लोगों से, आ, चाहूँगा कि आप लोग कमेंट में एक एग्जाम्पल दें कि Resources Development के लिए कैसे ज़रूरी हैं और क्यों। थोड़ा हल्का सा एक्सप्लेनेशन भी आप लोग दे सकते हैं। आइए दूसरा पॉइंट देखते हैं हम लोग। दूसरा पॉइंट है हमारा कि रिसोर्स हमें इसलिए कंजर्व करना चाहिए क्योंकि अगर हम इरेशनल कंजम्पशन करेंगे और ओवर यूटिलाइजेशन करेंगे Resources का, Resources का अगर हम इरेशनल कंजम्पशन करेंगे और ओवर यूटिलाइजेशन करेंगे तो क्या हो गया, क्या होगा, socio economic and environmental problem आएंगी। देखते हैं यहां पे socio economic and environmental problem will arise. आइए देखते हैं कैसे। सबसे पहले हम समझते हैं कि इरेशनल कंजम्पशन का मतलब क्या होता है। दोस्तों, इरेशनल कंजम्पशन का मतलब होता है कि कोई भी कंजम्पशन जब हम गुड फीलिंग के बेस पे करते हैं, यानी दिमाग नहीं यूज करते हैं, हमें मजा आ रहा है इसलिए हम कंजम्पशन कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, हम लोग, हमें पता होता है अच्छी तरह से कि जो बर्गर है या जो पिज्ज़ा है हमारे लिए हेल्दी नहीं होता, राइट। लेकिन हम डिसाइड करते हैं कि एक खाना है, but we end up eating ज़्यादा, यानी एक, एक दो खाना होता है, दो तीन हम खा लेते हैं, ये जानते हुए भी कि वो रिसोर्स या वो जो पर्टिकुलर पिज्ज़ा है वो हमारे लिए अनहेल्दी होता है। तो चूंकि उसे खाने में मज़ा आ रहा है, फील गुड आ रहा है, जबकि हमें ये पता होता है वो हमारे लिए अनहेल्दी है, लेकिन हम खा लेते हैं। तो कोई भी बिहेवियर या कोई भी कंजम्पशन बिहेवियर जो गुड फीलिंग पे बेस्ड हो, उस, उसको हम इरेशनल कंजम्पशन करते, कहते हैं। इरेशनल कंजम्पशन का एक एग्जांपल आप लोग अच्छे से रिलेट कर पाओगे, हम लोग उसका ले सकते हैं एग्जांपल। यूट्यूब शॉर्ट्स आप लोग देखते होंगे, हमें पता है कि आज संडे है, संडे के तीन बज रहे हैं और कल मंडे को हमारा यूटी है, राइट। और हम अपने आप से बोलते हैं चलो यार ठीक है, अभी तीन बजे तक, एक बजे से लेकर के तीन बजे तक पढ़े हैं और दस पंद्रह मिनट देख लेते हैं, यूट्यूब शॉर्ट देख लेते हैं, थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट हो जाएगा, थोड़ा सा मनोरंजन हो जाएगा, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। हम दस मिनट के लिए बैठते हैं, तीन से छः बज जाते हैं और पता ही नहीं चलता। क्यों? क्योंकि जब हम यूट्यूब शॉर्ट्स यूज कर रहे थे तो फील गुड आ रहा था, इसे बोलते हैं इरेशनल कंजम्पशन। बट ये पिज्ज़ा वाला और यूट्यूब शॉर्ट्स वाला एग्जाम्पल आप लोगों को केवल समझाने के लिए बोला हूँ, एग्जाम में नहीं लिखना है आप लोगों को। आप लोगों को एग्जाम में जो एग्जाम्पल आप लोग लिख, लिख सकते हैं वो ये रहा कि इरेशनल कंजम्पशन का एग्जाम्पल ये है कि दोस्तों जैसे कि आ, फैमिली है, करीब दो फैमिली में हैं दो लोग, लेकिन हमारे पास कार्स हैं तीन या चार, क्योंकि हम उसे अफोर्ड कर सकते हैं। ये इरेशनल कंजम्पशन का एग्जाम्पल है। कैसे? हमें पता है कि दो कार में प-, काम चल सकता है क्योंकि फैमिली में दो या तीन ही लोग हैं, लेकिन हमने चार कार या पांच कार खरीदी। क्यों? क्योंकि ताकि हम फील गुड कर सकें। कैसे फील गुड आएगी? ताकि हम अपने दोस्तों, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स के बीच में यू नो हम, अरे हमारे पास तो चार कार है यार, लोग देखेंगे, हम बोलेंगे नहीं फिर भी लोग देखेंगे, बोले अरे भाई शर्मा जी के यहाँ तो, अरे भाई गुप्ता जी के यहाँ तो, है ना। तो एक फील गुड कहीं ना कहीं आता है और बात सच भी है। लेकिन क्या ये रेशनल है, क्या ये लॉजिकल है? बिल्कुल भी रेशनल बिहेवियर नहीं, ये इरेशनल कंजम्पशन का एग्जाम्पल है। दोस्तों एक एग्जाम्पल हम लोग और ले सकते हैं कि जैसे कि हम इंडियंस जो हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बहुत कम यूज़ करते हैं, राइट। और अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट को कम यूज़ करते हैं means we prefer our own vehicle. कभी-कभी क्या होता है, मान लीजिए जहाँ पे ऐसे, अ, एरियाज हैं जहाँ पे हमें उन एरियाज में जाना है और ऐसी जगहों पे जाना है जहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट का सिस्टम अच्छा नहीं है, तो ठीक है हम अपनी पर्सनल कार से जा सकते हैं। लेकिन जहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट अच्छा है, अच्छी कनेक्टिविटी है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी क्या होता है, mostly we prefer going even to those places by our own cars. ये इरेशनल कंजम्पशन का ही तो एग्जाम्पल है। अब इससे क्या होता है, अगर हम अपना instead of using you know public transport अगर हम अपनी पर्सनल कार्स यूज करते हैं, या जहां पे एक या दो व्हीकल से काम चल सकता है वहां पे हम चार या पांच व्हीकल फील गुड लाने के लिए, अ, यू नो यूज करते हैं, तो क्या होता है इससे ये सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्रिएट करता है, socio, socio economic and environmental problem भी क्रिएट करता है। More cars means more pollution and more cars means more traffic jam on the roads. Parking की जगह नहीं मिलती। यू ऑल आर अवेयर कि कितनी, अ, प्रॉब्लम्स होती है सिटीज़ में, स्पेशली मेट्रोज में, मेट्रोज में भी और, अ, you know tier 2 and tier 3 की सिटीज़ में भी पार्किंग की, यू नो। तो चलो अब इतना I think this much explanation is enough of irrational, uh, consumption. दूसरा टर्म हम लोग देखते हैं, दूसरा टर्म है हमारा ओवर यूटिलाइजेशन। दोस्तों अगर हम लोग अपने आसपास नज़र डालें या थोड़ा थिंक करें तो हमें, अ, रियलाइजेशन आएगा कि चाहे हमारा वाटर रिसोर्स हो, चाहे लैंड रिसोर्स हो, चाहे फॉरेस्ट हो, हम इन सबको बेसिकली हम ये बोल सकते हैं हम लगभग हर रिसोर्स को जो हमारे कंट्रोल में है उसको ओवर यूटिलाइज कर रहे हैं। और अगर हम रिसोर्सेज को ओवर यूटिलाइज करेंगे तो क्या होगा, एनवायरमेंटल प्रॉब्लम बढ़ेगी, सोशियो और इकोनॉमिक प्रॉब्लम भी बढ़ेगी। आइए एक एग्जाम्पल से समझते हैं। हम एग्जाम्पल लेते हैं फॉरेस्ट का। फॉरेस्ट एक, अ, रिसोर्स है हमारे लिए। अगर हम फॉरेस्ट को ओवर यूटिलाइज करते हैं तो, या कर ही रहे हैं, फॉरेस्ट को ओवर यूटिलाइज कैसे कर रहे हैं, इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल ये रहेगा हमारा कि इंडिया का जो ज्योग्राफिकल एरिया है वो कितना है, आप लोग अच्छे से जानते हैं, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। और जो हमारी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है 1952 की, उसमें ये क्लियरली लिखा गया है कि किसी भी, मतलब हमारी इंडिया की टोटल ज्योग्राफिकल एरिया यानी 3.28 स्क्वायर किलोमीटर का 33% क्या होना चाहिए, फॉरेस्ट होना चाहिए। क्या है, इतना फॉरेस्ट कवर है हमारी कंट्री का? नहीं है। कितना है, 23% होना कितना, 23 या 24% के बीच में हम मान सकते हैं, लेकिन होना कितना चाहिए, 33%। तो एक बात ये हो गई कि जितना होना चाहिए फॉरेस्ट कवर हमारी कंट्री में उतना नहीं है। दूसरी बात यह है कि पॉपुलेशन ग्रो कर रही है, right, and forest are being cleared.
जिन प्लेसेस पे फॉरेस्ट थे आज से 10 से 15 साल पहले, आप लोग अपने दादाजी से या पापा जी से या नाना जी से, नानी जी से अगर आप लोग बात करें, जहां भी आप रहते हैं और उनसे बात करें तो आपको पता चलेगा कि जहां जिन लोकेलिटीज़ में हम लोग आज रह रहे हैं वहां पे 15-20 साल पहले फॉरेस्ट हुआ करते थे, या जिन मॉल्स में हम घूमने जाते हैं वहां पे 20 इयर्स बैक फॉरेस्ट हुआ करते थे या कोई वाटर बॉडी हुआ करती थी। तो अगर हम फॉरेस्ट एंड वाटर बॉडी को ओवर यूज करेंगे, यानी जरूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, तो क्या होगा? एनवायरमेंटल पॉल्यूशन तो होगी ही, क्योंकि फॉरेस्ट क्या करते हैं, फॉरेस्ट हमारे you know oxygen and carbon dioxide के बैलेंस को बना के रखते हैं। तो इस तरीके से हम इस एग्जाम्पल की हेल्प से हमने समझा, फॉरेस्ट के एग्जाम्पल की हेल्प से हम लोगों ने समझा कि हम लोग फॉरेस्ट या वाटर बॉडीज या लैंड रिसोर्स ले लीजिए, सबको हम लोग ओवर यूटिलाइज कर रहे हैं, जिसके सीरियस प्रॉब्लम्स, सीरियस रिजल्ट्स हो सकते हैं और हो भी रहा है। एनवायरमेंटल पॉल्यूशन देखिए ना, पहले केवल मेट्रो का मेट्रो सिटीज़ में होता था, जैसे दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई। आजकल तो यू नो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स आप छोटे छोटे शहर नहीं बोलूँगा, जैसे स्टेट कैपिटल्स देख लीजिए, जैसे लखनऊ हो गया, पटना हो गया एंड एंड अदर स्टेट्स की कैपिटल हो गई, वहाँ भी पॉल्यूशन की प्रॉब्लम आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि हम लोग रिसोर्सेज को ओवर यूटिलाइज कर रहे हैं। चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, हमें रिसोर्स रिसोर्स कंजर्वेशन क्यों करना चाहिए। हमने एक पॉइंट देख लिया, दूसरा पॉइंट देख लिया, रिसोर्स कंजर्वेशन हमें क्यों करना चाहिए, उसका तीसरा पॉइंट ये है कि resources are available in the limited quantity. अब देखिए, समझते हैं एक एग्जांपल से। Resources are available in limited quantity. अब देखिए जो फॉसिल फ्यूल्स हैं, चाहे पेट्रोल हो चाहे कोल हो, वो लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है, लेकिन दूसरी तरफ we are the most populous country in the world now, right? अब ये जो इंक्रीज्ड पॉपुलेशन है, जो बढ़ी हुई पॉपुलेशन है, उसकी डिमांड भी तो बढ़ेगी, यानी वाटर की डिमांड बढ़ेगी, इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ेगी, लैंड की डिमांड बढ़ेगी। तो क्या हुआ? अच्छा एक चीज़ और देखिए ना, ये जो ये जो हमारे रिसोर्सेज हैं, चाहे कोल हुआ, चाहे पेट्रोल हुआ, चाहे लैंड हुई, चाहे फॉरेस्ट हुआ, क्या ये बढ़ रहा है? क्या ये बढ़ नहीं रहा है, ये घट रहा है। Means we have resources in the limited quantity. तो कंजर्वेशन बहुत जरूरी होता है, बहुत जरूरी हो जाता है। That is the only way, resources को कंजर्व करना ही पड़ेगा। तो तीसरा रीजन हमारा ये था कि resources are in limited quantity, इसलिए हमें उनको कंजर्व करना चाहिए। आइए नेक्स्ट रीजन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट रीजन है हमारा Resource conservation is necessary for sustainable development. ये कॉन्सेप्ट कुछ सुना सुना नहीं लग रहा है? आप लोग स्कूल्स में भी पढ़ते होंगे, यहाँ पे भी हम लोग वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, राइट। जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है, दो मार्कर इसमें या वन मार्कर भी आ सकता है। तो आप लोग चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, या आप लोग कमेंट में बताना चाहेंगे। चलिए आप लोग कमेंट में बताइए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट ब्रीफ में डिस्क्राइब करिएगा, केवल दो पॉइंट्स हैं, राइट, कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। या मैं हम लोग डिस्कस एक बार, चलिए एक बार रिकॉल ही कर लेते हैं, कोई बात नहीं, आप लोग फिर कमेंट करिएगा, बट आप on on your own comment करिएगा, किसी सोर्स से हेल्प लेकर के नहीं। तो बेसिकली सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, सस्टेनेबल, इसे याद कर लीजिए, बहुत ही जरूरी है और बहुत ही आसान भी है। चलिए समझते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, एक बार रिकॉल करते हैं, right. Sustainable development means development, developmental activity should take place without damaging the environment. समझिए, developmental activity should take place, क्योंकि डेवलपमेंट बहुत जरूरी है, right, but without damaging the environment. ये तो पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट क्या हो गया, development in the present should not compromise with the needs of future generations. तो ये हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का भी पॉइंट हो गया। तो बेसिकली दोस्तों चार पॉइंट हुआ, ये चार पॉइंट हाईलाइट करते हैं कि हमें रिसोर्सेज को क्यों कंजर्व करना चाहिए, राइट। ये चार पॉइंट कौन कौन से हैं एक बार क्विक देख लें। पहला पॉइंट हो गया हमारा <clears throat> Resources डेवलपमेंट के लिए जरूरी है। दूसरा पॉइंट क्या हो गया हमारा कि अगर हम रिसोर्सेज का irrational consumption and over utilization करेंगे तो क्या होगा, socio economic and environmental problem बढ़ जाएंगी। तीसरा पॉइंट हमारा क्या है, तीसरा पॉइंट हमारा क्या है, रिसोर्सेज लिमिटेड क्वांटिटी में है। और चौथा पॉइंट हमारा क्या है, रिसोर्सेज सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए जरूरी है। तो ये इन चार, इन फोर रीजंस की वजह से, इन चार कारणों की वजह से हमें रिसोर्स कंजर्वेशन करना ही होगा। अदरवाइज वो दिन दूर नहीं जब हम लोग डायनासोर की तरह एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। बेसिकली हम लोग बोल सकते हैं कि resource conservation is the need of the hour. चलिए अब हम लोग अगला टॉपिक करते हैं। बेसिकली अगली स्लाइड से टॉपिक तो सेम है हमारा अगला। अच्छा एक पॉइंट दोस्तों इसमें रह गया हमारा, इसे देख ही लेते हैं। तो बेसिकली इसमें यही लिखा हुआ है कि टू ओवरकम दीज प्रॉब्लम्स, कौन सी प्रॉब्लम्स?
एक तो वो थ्री वो जो इनडिस्क्रिमिनेट Resources के इनडिस्क्रिमिनेट यूज से जो मेजर प्रॉब्लम्स कॉज्ड हुई थी वो तीन, अगर फाइव मार्कर में आएगा तब उसको, उनको भी थ्री पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं, अदरवाइज अगर थ्री मार्कर में आएगा तो ये फोर पॉइंट्स काफी हैं। देख लेते हैं क्या लिखा है। To overcome these problems means ये these four problems, resource conservation at various levels, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, resource conservation at various levels. What do we mean by various levels? देखिए गवर्नमेंट हर काम नहीं कर सकती एंड गवर्नमेंट हम लोगों के बिना तो कुछ कर ही नहीं सकती। गवर्नमेंट में भी तो सोसाइटी के ही लोग होते हैं ना। आइए समझते हैं। तो बेसिकली रिसोर्स कंजर्वेशन को इंडिविजुअल लेवल पे भी आ, किया जाना है, जैसे हम और आप हैं तो जहां भी हमें आ, जो भी छोटा छोटा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं Resources को बचाने के लिए, जैसे कि ढेर सारी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं उसके, जैसे कि वाटर को ना वेस्ट करना या और भी चीज़ें हो सकती हैं, इलेक्ट्रिसिटी को यू नो मिसयूज़ ना करना, इलेक्ट्रिसिटी लाइट एंड फैन ऐसे चलते रहते हैं कई बार घरों में, वो भी एक तरह का मिसयूज़ ही है। तो बेसिकली हर लेवल पे होना चाहिए, इंडिविजुअल के लेवल पे होना चाहिए, गवर्नमेंट के भी लेवल पे होना चाहिए और इंटरनेशनल लेवल पे भी होना चाहिए। हालांकि इसका फॉर्म बदल जाता है, लेकिन हम भी we we too we as an individual can contribute a lot as far as conservation of resources are concerned. चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। Next slide is talks about, देखिए गांधी जी आ गए। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग ये पढ़ने वाले हैं दोस्तों कि ये जो प्रॉब्लम आज हम लोग फेस कर रहे हैं अनएम्प्लॉयमेंट की, गांधी जी ने बहुत समय पहले ही गेस कर लिया था कि इस तरह की प्रॉब्लम्स आने वाली है। जो भी आ, जितनी भी प्रॉब्लम्स Resources के रिगार्डिंग या Resources के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग आज देख रहे हैं, थिंकर्स ने, thinkers, great thinkers like Mahatma Gandhi and global level पे भी ढेर सारे थिंकर्स थे जिन्होंने फॉरसी कर लिया था, एडवांस में ही देख लिया था कि यह प्रॉब्लम आ सकती है। पहले हम uh, देखते हैं कि गांधी जी का क्या कहना है uh, इसके बारे में, रिसोर्स कंजर्वेशन के बारे में। तो देखते हैं, लिखा है this had been the main concern of the leaders and thinkers in the past, not only in India. इसमें लिखा नहीं बट फिर भी हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे, देख लेना। Not only in India but at the global level too, लोगों को पता चल गया था, राइट। आइए देखते हैं गांधी जी का इस पे क्वेश्चन भी आता है कि what was Gandhi ji's view regarding resource conservation. तो जो नेक्स्ट टू पॉइंट्स, ये जो नेक्स्ट टू पॉइंट्स हम लोग पढ़ने वाले हैं, सॉरी नेक्स्ट थ्री पॉइंट्स, ये जो नेक्स्ट थ्री पॉइंट्स हम लोग पढ़ने वाले हैं, यही उसका आंसर होगा कि what was Gandhi ji's view regarding resource conservation, या गांधी जी के हिसाब से रिसोर्स कंजर्वेशन कैसे किया जा सकता है। आइए देखते हैं दोस्तों।
So Gandhi ji was very apt in voicing his concern about resource conservation in these words. Gandhi ji ने क्या बोला? गांधी जी ने बोला भाई इस अर्थ पे, मदर अर्थ पे Resources की कमी नहीं है, सबकी नीड को फुलफिल करने के लिए मदर अर्थ के पास यानी इस नेचर में इनफ Resources हैं, राइट। इतने Resources हैं कि हर पर्सन की नीड को इजीली फुलफिल किया जा सकता है। बट एक बार इस सेंटेंस को देखते हैं जो गांधी जी ने दिया। कई बार ये, अ, सेंटेंस इस तरीके से, क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा, there is enough for everybody's need and not for anybody's greed. यानी नीड तो सबकी पूरी हो सकती है बट ग्रीड एक पर्सन की भी नहीं पूरी हो सकती है। हमारे बड़े बूढ़े भी बोलते हैं स्पेशली, हाँ, आ, पु-, पुरा-, आ, पुरानी जनरेशन, यार मम्मी पापा भी बोल सकते हैं, नई जनरेशन के भी लोग, कि जो ग्रीड होती है ना, लालच, लालच का कोई और छोर नहीं होता। The more we get the more we want, right. तो क्वेश्चन क्या, क्या बनता है, आइए उसे देखते हैं। क्वेश्चन ऐसे बनता है, there is enough for everybody's need and not for anybody's greed, explain, right. तो क्वेश्चन ये बन सकता है। आइए अब देखते हैं, Gandhi ji place the, the greedy, the greedy and selfish individual, greedy and selfish individual, एक पॉइंट हो गया, greedy and selfish individual number 1 point. दूसरा, exploitative nature of modern technology as the root cause for the resource depletion. तो गांधी जी ने क्या बोला भाई कि जो Resources डिप्लीट हो रहे हैं ग्लोबल लेवल पे, उसके दो मेन कारण हैं। पहला, greedy individual, greedy and greedy and selfish individual, और दूसरा क्या है reason, exploitative nature of modern technology. तो गांधी जी हिसाब से ग्लोबल लेवल पे रिसोर्स डिप्लीशन के दो कारण है, ग्रीडी एंड सेल्फिश इंडिविजुअल एक पॉइंट हो गया, दूसरा पॉइंट हो गया exploitative nature of modern technology. आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, he was, Gandhi ji was against mass production. Gandhi ji ने you know, uh, I think foresee कर लिया था कि मास प्रोडक्शन के क्या-क्या नेगेटिव इंपैक्ट्स होंगे। मास प्रोडक्शन में क्या होता है, मास प्रोडक्शन हर कोई तो कर नहीं सकता ना, only wealthy people. Mass production is the affair of rich and wealthy people. Mass production होगा तो वेल्थ का कॉन्सेंट्रेशन होगा वन हैंड में, राइट।
एंड अननेसेसरी डिमांड्स क्रिएट करी जाती हैं। जैसे आज हम लोगों पे इतना मतलब टीवी पे एवरीवेयर इतना ज़्यादा लेज का प्रचार हो रहा है, या you know जो हमारे ओरिजिनल ड्रिंक ड्रिंक हैं यू नो लेमन वाटर या यू नो छाछ या लस्सी, हम लगभग नई जनरेशन तो भूल ही चुकी है, केवल अब वो दादा दादी नाना नानी या पापा के ज़माने की चीज़ हो गई है, राइट। तो now we are you know after कोई भी बर्थडे सेलिब्रेशन है या कोई भी फंक्शन है तो बिना cold drinks and you know ये चीज़ें जो हम पे इम्पोज की गई हैं बिना उसके के एफ सी के कंप्लीट नहीं होता, राइट। आइए इसे समझते हैं। तो Gandhi ji was against mass production, और वो क्या चाहते थे? Gandhi ji wanted to replace mass production with production by the masses. Gandhi ji mass production, ये देखिए हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता ना मास प्रोडक्शन, जिसके लिए mass production requires a lot of funds, right. Common people के common people can't even think about it, it is the affair of you know rich people. और गांधी जी क्या चाहते थे? Production by the masses. Masses अगर प्रोड्यूस करेगी तो क्या करेगी? मासेस उतना ही प्रोड्यूस करेगी जितना उसके काम का है। इससे क्या होगा? Resources का जो ओवर यूटिलाइजेशन और एक्सप्लॉयटेशन होता है वो नहीं होगा, राइट। बट अगर मास प्रोडक्शन में क्या होता है? मास प्रोडक्शन में you know individual, rich individual है या जो भी इंडिविजुअल है, मास प्रोडक्शन के लिए बिग प्लॉट ऑफ लैंड ले रखा है, इंपोर्ट करी है कॉस्टली मशीनरी, तो जितनी उसने कॉस्ट लगाई है उसको तो रिकवर करेगा ही, साथ साथ उसके प्रॉफिट मेकिंग का भी मोटिव होता है तो उसको तो करेगा ही, राइट। सो इसलिए गांधी जी का कहना था कि मास प्रोडक्शन नहीं होना चाहिए, प्रोडक्शन बाय द मासेस होना चाहिए। इससे क्या होगा? Resources का डिप्लीशन नहीं होगा या Resources पे जो इतना प्रेशर है वो नहीं होगा, राइट। इसलिए गांधी जी, आ, कुछ लोग कहते हैं कि गांधी जी अपने लिए कपड़े खुद आ, बुना करते थे, राइट। तो गांधी जी को कई बार इस इमेज में हम लोगों ने देखा भी है कि आ, अपना कपड़ा <laughs> बुनते हुए या अच्छा, अच्छा जो भी है अपना चरखा चलाते हुए। आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। दोस्तों हमारा नेक्स्ट स्लाइड है, नेक्स्ट स्लाइड टॉक्स अबाउट, अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा? अभी हम लोगों ने ये पढ़ा कि Resources जो है रिसोर्स कंजर्वेशन अभी तक हम लोगों ने इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ा, जिसमें हम लोगों ने गांधी जी को पढ़ा और हम लोगों ने पढ़ा कि रिसोर्स कंजर्वेशन क्या होता है और हमें रिसोर्सेज को क्यों कंजर्व करना चाहिए। यही क्वेश्चन अब फाइव मार्कर्स में भी आ सकता है, वो इस तरीके से आ सकता है जो हम लोगों ने अभी तीन टॉपिक कवर किया। हम लोगों ने कौन कौन से तीन टॉपिक कवर किए? व्हाट इज रिसोर्स कंजर्वेशन और डिफाइन और एक्सप्लेन रिसोर्स कंजर्वेशन, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन हम लोगों ने क्या पढ़ा? व्हाट इज द नीड और इंपॉर्टेंस ऑफ रिसोर्स कंजर्वेशन। तीसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा? तीसरा हम लोगों ने पढ़ा कि what is the, what was the view of Gandhi ji regarding resource conservation. अगर ये तीनों क्वेश्चन क्लब किए जाएंगे तो ये दोस्तों फाइव मार्क्स का क्वेश्चन होगा, राइट। अब ये जो टॉपिक हम लोग, अ, लेने जा रहे हैं कि conservation of resources at global level, means global level पे रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए क्या एफर्ट किए गए, इस पे भी तीन नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। इसे वन मार्कर बहुत ज्यादा बनता है, तो इसमें हम जो भी डेट्स हैं, जो भी पीपल हैं, जो भी बुक्स के नेम हैं, हम सारा याद करेंगे। तो हमारा टॉपिक है efforts of resource conservation at global level. International level पे रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए फाइव अटेम्प्ट्स हुए हैं, फाइव अटेम्प्ट्स, यानी अलग-अलग लोगों ने, मीन्स डिफरेंट इंडिविजुअल्स ने एंड डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस ने रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए कोशिशें की हैं। आइए देखते हैं। सो ग्लोबल लेवल पे पहली बार जो रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए एक सिस्टमेटिक वे में कोशिश की गई, वो की गई क्लब ऑफ रोम के द्वारा। आइए थोड़ा सा हम जानते हैं क्लब ऑफ रोम क्या था। क्लब ऑफ रोम एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। नॉन प्रॉफिट के साथ साथ ये इनफॉर्मल है, यानी गवर्नमेंट ने इस ऑर्गेनाइजेशन को नहीं बनाया था। तो क्लब ऑफ रोम क्या है? एक नॉन प्रॉफिट इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बिजनेस लीडर्स थे और इंटेलेक्चुअल्स थे who were very serious about the protection of environment, या ऐसे इश्यूज जो ग्लोबली लोगों को, ह्यूमन बींग्स को नेगेटिवली इंपैक्ट करते हैं, इन इश्यूज को लेकर वो लोग बहुत ही अवेयर थे और these issues were very close to their heart, जिनसे ह्यूमैनिटी पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता था। तो क्लब ऑफ रोम ने क्या किया देखते हैं। At the international level the Club of Rome advocated, advocated resource conservation, यानी रिसोर्स कंजर्वेशन की बात करी ग्लोबल लेवल पे सबसे पहली बार in a systematic way, for the first time in a, in a more systematic way in 1968। So Club of Rome ने, ये पूछा जा सकता है ईयर 1968 में क्लब ऑफ रोम ने रिसोर्स कंजर्वेशन की बात को हाईलाइट किया, लोगों के नोटिस में लाया। आइए देखते हैं दूसरा पॉइंट क्या है। दूसरा point, Gandhi ji was a great visionary and great leader. Gandhi ji के फॉलोअर उस समय भी और आज भी केवल उस समय भी केवल इंडिया में नहीं थे, वर्ल्ड ओवर थे। और आज भी जो गांधी जी की फिलॉसफी है वो आज भी वैलिड है और उतनी ही सही है। हालांकि हर पर्सन उनसे, इनकी फिलॉसफी से एग्री नहीं करता, और हम लोग मजाक में बोलते हैं कि हम गांधी जी थोड़ी हैं कि एक गाल पे थप्पड़ मारोगे तो हम दूसरा गाल भी आपकी तरफ कर देंगे, लेकिन उसका सेंस अलग होता है। खैर, यहाँ पे हम लोग ये पढ़ने वाले हैं कि गांधी जी की फिलॉसफी को ही उस समय के ये ग्रेट इकोनॉमिस्ट थे, ये ब्रिटेन के ग्रेट इकोनॉमिस्ट थे ई एफ शूमाकर। आइए देखते हैं। Gandhian philosophy was once again presented by E F, इनका पूरा नाम है, आप लोग शूमाकर ही जाने तब भी काफी है, लेकिन अगर आप जानना चाहें तो आप इसे इन्हें ई एफ शूमाकर के नाम से जान सकते हैं। इन्होंने भी गांधी जी की फिलॉसफी, याद आ रहा है गांधी जी कौन सी philosophy? Gandhi ji was against mass production of the things, जिसमें लार्ज स्केल पे बिग मशीनरीज लगी होती हैं। उसका सबसे बड़ा खतरा ये होता है Resources का ओवर एक्सप्लॉयटेशन और ओवर यूटिलाइजेशन होता है, और वेल्थ का कॉन्सेंट्रेशन फ्यू इंडिविजुअल्स के हैंड्स में होता है। सोसाइटी रिच एंड पुअर में बंट जाती है। तो इसीलिए गांधी जी ने सपोर्ट किया था। गांधी जी गांधी जी ने सपोर्ट किया था किसका? प्रोडक्शन बाय मासेस, और अपोज किसका किया था? He was against mass production. तो उसी चीज को उन्होंने भी सपोर्ट किया ई एफ शूमाकर ने। ई एफ शूमाकर ने अब एक बुक लिखी, स्मॉल इज ब्यूटीफुल। ये देखिए इनकी बुक है। यह है मिस्टर ई एफ शूमाकर। जैसा कि मैंने पहले भी बोला, ये ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे, हालांकि ये थे जर्मनी के, लेकिन ये ब्रिटेन में यू नो सेटल हो गए थे और ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे। और इन्होंने बुक लिखी, ये देखिए इनका नाम है ई एफ शूमाकर, और इन्होंने स्मॉल इज ब्यूटीफुल बुक लिखी। और इन्होंने भी गांधी जी की फिलॉसफी को सपोर्ट किया कि मास प्रोडक्शन नहीं होना चाहिए, लार्ज स्केल्स पे प्रोडक्शन नहीं होना चाहिए टेक्नोलॉजी को यूज करके, क्योंकि वो Resources को एक्सप्लॉइट करती है, राइट। चलिए तीसरा पॉइंट हम लोग देखते हैं। तीसरा पॉइंट है हमारा, इसमें लिखा है कि the seminal contribution with respect to resource conservation. Seminal मतलब क्या होता है? सेमिनल मतलब होता है कि मोस्ट इन्फ्लुएंशियल, यानी एक मजबूती भरे ढंग से रिसोर्स कंजर्वेशन की बात ब्रंटलैंड रिपोर्ट में हुई थी। आइए उसे थोड़ा सा देखते हैं, पॉइंट को देखते हैं। यानी बहुत मजबूती भरे तरीके से with respect to resource conservation at the global level पे ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट जो कि 1987 में पब्लिश हुई थी। आ, दोस्तों let me share with you कि जो ब्रंटलैंड थी वो नॉर्वे की प्राइम मिनिस्टर थी और अपनी कंट्री की वो एनवायरनमेंट मिनिस्टर भी रह चुकी थी और उनको एनवायरनमेंट के मामले में स्पेशल इंटरेस्ट था, खास रुचि थी, उनको नॉलेज भी थी। तो इसलिए यूनाइटेड नेशंस ने, यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने 1983 में इनकी चेयरमैनशिप में ये ब्रंटलैंड कमीशन अपॉइंट करी थी और 1987 में ये ब्रंटलैंड रिपोर्ट आई थी जिसमें हाईलाइट किया गया कि अगर रिसोर्स कंजर्वेशन करना है तो sustainable development is the only way. और ब्रंटलैंड रिपोर्ट ने पहली बार सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट को दिया और इस कॉन्सेप्ट को पॉपुलराइज किया और साथ ही साथ ये हाईलाइट किया गया ब्रंटलैंड रिपोर्ट में कि अगर हमें रिसोर्स कंजर्वेशन करना है तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट ही वो तरीका है। Sustainable development is the way, is the only way basically. Sustainable development is the only way to protect our resources which are limited in quantity, right? आइए देखते हैं पॉइंट में क्या लिखा है। इसमें लिखा हुआ है, जैसा कि हम लोग डिस्कस किया, रिपोर्ट इनकी 1987 में आई थी और एक कमीशन अपॉइंट हुआ था 1983 में। देखते हैं, this report introduce the the concept of sustainable development and supported और advocated it as a means of resource conservation. Sustainable development as a means of resource conservation, which was subsequently published in a book entitled Our Common Future. पहले हम देख लेते हैं बुक, ये रही हमारी book our common future. Basically ये जो आवर कॉमन फ्यूचर बुक है, ब्रंटलैंड कमीशन 1983 में अपॉइंट हुआ, 1987 में इसने रिपोर्ट सबमिट करी। तो ब्रंटलैंड कमीशन की जो रिपोर्ट थी उसको एक बुक में कंपाइल किया गया और बुक का नाम रखा गया आवर कॉमन फ्यूचर। समझ में आ रहा है आवर कॉमन फ्यूचर का कंटेंट क्या है? इसका कंटेंट है ब्रंटलैंड रिपोर्ट, उसको एक बुक में कंपाइल कर दिया, राइट। यहां पे देखिए लिखा है द ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट और ये हमारी बुक बन गई। और जैसा कि मैंने बताया दोस्तों, ब्रंटलैंड कमीशन किस इंटरनेशनल एजेंसी ने अपॉइंट किया था? यूनाइटेड नेशंस ने किया था, राइट। तो इसमें वन मार्कर बन सकते हैं, आप लोग प्लीज इसे याद रखिए, है ना।
नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, और ये इस वाले पॉइंट से तो आप लोग अवेयर हो, आप ऑलरेडी हम लोग इसे पढ़ चुके हैं डेवलपमेंट ऑफ Resources वाले टॉपिक में। First earth summit Rio de Janeiro, right. आइए देखते हैं। Another significant contribution was made at the Earth Summit at Rio de Janeiro, Brazil. इसके बारे में आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और जानते हैं, राइट। तो दोस्तों आई होप आपको चीजें समझ में आ रही हैं। और वन मार्कर तो ढेर सारे इसमें देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स, एक बार देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी हैं। या एक बार क्विक रिकैप करते हैं, क्विक रिकैप करते हैं। पह-, पहला हमारा क्या हो गया, क्विक रिकैप करते हैं। पहला हमारा हो गया द क्लब ऑफ रोम 1968, दूसरा हमारा हो गया small is beautiful by E F Schumacher in 1974। एक बार देखते हैं शुरू से। पहला हो गया हमारा club of Rome, club of Rome हो गया। दूसरा हमारा हो गया small is beautiful, E F Schumacher की बुक हो गई। तीसरा हमारा हो गया ब्रंटलैंड रिपोर्ट, जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट को हाईलाइट किया। और हमारा बेसिकली तीसरा और चौथा ब्रंटलैंड रिपोर्ट से ही रिलेटेड है, राइट। तीसरा और चौथा ब्रंटलैंड रिपोर्ट से रिलेटेड है। और पांचवा हो गया हमारा earth summit Rio de Janeiro. दोस्तों अगर इस पे क्वेश्चन आएगा, दो नंबर का या तीन नंबर का आ सकता है, इस पे क्वेश्चन यही बन-, अ, बनेगा कि what efforts have been made at the international level और at the global level to conserve the resources. दोस्तों आज के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much.